जय हिंद दोस्तों। भारत ने मिसाइल परीक्षण किया और चीन ने आपत्ति नहीं जताई, ऐसा होगा ही नहीं। एक दफा चीन अपने मिसाइल परीक्षण के बारे में बताना भूल जाएगा, लेकिन भारतीय सेना और DRDO द्वारा दागी गई मिसाइल के बारे में जहर उगलने में कभी नहीं भूलेगा। और इस बार सेना ने मिसाइल भी ऐसे जगह पर दागी कि जहां पर से चीनी सैनिकों की कमर आसानी से तोड़ी जा सकती है। यही कारण है कि कम्युनिस्ट पार्टी हद से ज्यादा गुस्सा है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग खबर है, चलिए इसे विस्तार से समझते हैं, लेकिन उससे पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों, आज की खबर भारतीय सेना की 33 कॉर्प्स यानी त्रिशक्ति कोर की ओर से निकल कर आई है, जो कि फिलहाल सियाचिन में कार्यरत है। और इसी कोर ने सियाचिन में जो मिसाइलों की बारिश कराई, उसी से चीन परेशान है। देखिए, ये अमर उजाला की रिपोर्ट है और इसमें जो लिखा है ना, उसे जरा गौर से पढ़िए, क्योंकि ऐसा करना चीनियों के बस की बात नहीं। तो जैसा कि रिपोर्ट में लिखा गया है कि भारतीय सेना की त्रिशक्ति कॉर्प्स ने सियाचिन में, जो कि हड्डियां जमाने वाला इलाका है, वहां पर यानी समुद्र तल से 17,000 फीट की ऊंचाई पर ATGM missiles दाग कर चीन को अपनी शक्ति का प्रदर्शन करके दिखाया। ये युद्ध अभ्यास सियाचिन में इसलिए किया गया क्योंकि सेना को चीन को दिखाना था कि जहां तुम्हारे सैनिक 5 मिनट ठीक से खड़े भी नहीं रह सकते, उनकी सांसें फूल जाती है, वहां पर भारतीय जवान मिसाइल्स के साथ खेल रहे। और ये कोई साधारण बात नहीं, क्योंकि इतनी ऊंचाई पर अपाचे और चिनूक हेलीकॉप्टर्स भी सहसा उड़ान नहीं भरते। और ऐसी जगह पर भारतीय जवानों ने ATGM missiles दागी, जिसे देख चीन की आंखें बड़ी होनी तो लाजमी है। सेना का कहना है कि इस एक्सरसाइज से आने वाले दिनों में दुर्गम और ऊंचाई वाले क्षेत्र के मिशंस में सफलता पाने में आसानी होगी, क्योंकि भविष्य में चीन के साथ अगर जंग हुई तो मोस्टली सियाचिन जंग का मेन इलाका होगा। ऐसे में इस इलाके में हमारे हथियार ठीक से काम करते हैं या नहीं, या ठंड की वजह से मिसाइल्स जम जाती है, इसे टाइम टू टाइम परखना भी जरूरी है। त्रिशक्ति कोर के मुताबिक इस एक्सरसाइज में एक डमी टैंक को निशाना बनाकर ATGM से उड़ाया गया। यही वो मिसाइल टेस्ट की तस्वीरें जो चीन को सियाचिन में घुसपैठ करने से पहले याद करनी चाहिए, वरना इसी मिसाइल से उसका दी एंड भी हो सकता है। त्रिशक्ति कोर के लेफ्टिनेंट जनरल VPS Kaushik जी के मुताबिक 17,000 फीट की ऊंचाई पर अपने कंधे पर रखकर किसी मिसाइल को लॉन्च करना इतना भी आसान नहीं। ऑक्सीजन की कमी वाली इस जगह पर वही खड़ा रह सकता है जिसके अंदर वतन के प्रति वफादारी और दुश्मन को मार गिराने की सुदृढ़ इच्छा हो। और मेरे यूनिट में शामिल हर एक जवान चीन से मुकाबला करने के लिए हमेशा तत्पर रहता है। यही कारण है कि हम ऐसे जानलेवा इलाके में भी बड़ी आसानी से हथियारों को टेस्ट फायर कर लेते हैं। और ये परीक्षण चीन के लिए एक संदेश भी है कि चीन 62 वाली हरकत फिर ना दोहराए। खैर, चीन सुधरेगा तब सुधरेगा, लेकिन आप सभी सेना की इस हाई अल्टीट्यूड टेस्ट के लिए एक जय हिंद जरूर लिखे। और हाँ, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब भी जरूर करें। जय हिंद।